नमस्ते दोस्तों इसमीता इस्टेचिंग मड़ में आप सभी का स्वागत है ये है एक बहुत ही खुबसूरत ब्यूटिफूल डॉर्मेट जो की हमने बनाई है और मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ दिखाना चाहती हूँ ये डॉर्मेट कैसे बनता है आप सभी भी इसे बनाईएगा बना करके अपनी दर्वाजे की सोभा बढ़ाईएगा तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं तो इसके लिए सबसे पहली बात कि यह जो मैं बना रही हूं यह है ओल्ड साड़ी यानि पुरानी साड़ी को लंबाई में हमने कट कर लिया है इसके लिए हम एक फंदा इसमें एड़ करेंगे और इस तरह से दोनों तरफ से फंदे को बढ़ाएंगे इस तरह से और जो फंदा बढ़ा रहेगा उसे बुन लेंगे इस तरह से यह है उन इस तरह से लपेटेंगे तो एक फंदा बढ़ जाएगा तो दोनों तरफ से हमें इसी तरह से फंद से कुछी जारी को होजाती है फोसे कर सकते हैं और यह बहुत खुप स्वोड़त होता है काफी लंबा कॉम्स भ चलता सyssब दिनों rehab भाई बहुत भाई तक चलता कि खर में पुरानी साड़ी होती ही होती है उसे कि बना येगा बहुत घुरत बहुत इसुन्दर बनेंगा कि इस तरह से हम इस तरह से हम दोनों सब्सक्राइब जो फंदा पहले से बढ़ा उसे बूंते जाएगे इस तरह से फंदा बढ़ जाएगा यह इस तरह से बन करके रेडी हो कर दो नहे इधर यह दिखा रहे हैं कि जो बढ़ गया है उसको कैसे बिनना है गिंती कर लेते हैं अभी यह है 18 फंदे अभी हमें इसे और बनाना है यह है इसका दूसरा कलर यानि रेड और ब्लैक से हम बना रहे हैं कर दो तो यह इस्त्र से बन करके त्यार हुआ है और यह फंदा कंप्लीट हो गया है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस इक ग्यारह बारह तेरह चौदा पंदर सोलह सत्रह ठारह उन्निस भीज अब यहां से हम दूसरा कलर लगाएंगे यह जो ब्लैक कलर का है और इसको कटिंग करके निकाल देंगे अब इसकी जरुरत नहीं है तो अब हमें क्या करना है जिस तरह से हम दोनों साइट से एक एक फंदा बढ़ाए हैं उसी तरह से दोनों साइट से एक एक फंदा घटाते जाएंगे यानि दो फंदा बुनेंगे तो एक फंदा घट जाएगा और लास्ट में एक फंदा फिर बचेगा अब ही देखिए जैसे हम बना रहे हैं और यह है इसका उल्टा साइड अब यह है इसकी सीधी साइड देखिए दोनों साइड से एक फंदा घट गया है इस तरह से दो फंदे लेने हैं और एक फंदे निकाल लेने हैं इसी तरह से दोनों साइड से एक एक फंदा हम घटा देंगे और जब हम कटिंग करेंगे साइड की तो लास्ट में ज्वाइन को अलग नहीं करेंगे इस तरह से एक गुष्ये को एक मिल पेट देंगे अंद्र करके और खूलेगा नहीं इस तरह से बना सकते हैं यह देखिए हम दिखा रहे हैं दो फंदा दो दो फंदे को ले करके बिनना है दोनों साइड से सिर्फ दोनों साइड से दो दो फंदे को ले करके बिनेंगे अभी हम यहां यहां पर हम किनारे साइड में आगर अभी इस तरह से दो फंदे बिनेंगे जिस तरह से बिल्कुल प्लेन होता है वुदत यह अब इस तरहικό में लुकुल प्ल्टता umasवी आ जाता है सीधा सीधा और एक यह व्लटा है यह बंगा है इतना बड़ा बन गया हम दिखाते हैं चल रहे हैं एक टू बना करके दिखाएंगे ही तभी तो समझ में आएगा ना पूरी डिजाइंग कम्प्लीट आ, इंआ, तो समझ में ऑंदा कम्प्लीट गिखाते ही तो इता है जा Care दो vital समझ में आएभी कि अ पूरी तो समय ही तो समय है थी तो गया अब एक फंदा सिर बच्चा है यह हो गया कमप्लेट इस तरह से अब इसको कटिंग कर देंगे हम और यहां पर नॉट लगा देंगे इसको इंटर करके इस तरह से निकाल लेंगे तो फिर यह नॉट हो लॉट हो जाएगा नॉट लगा देंगे इस तरह से और यह हम और टिकिया बना करके रखे हुए थे पहले से इसी तरह से जिस तरह से अभी हम दिखाए उसी तरह से चारो टिकिया हमें बना लेनी है और इस तरह से इसकी हमें सिलाई करनी है अभी लेकिन अभी और भी इसमें काम है औ अब एक पल्ला हम और बना के दिखाते हैं इस तरह से एक फंदा डालेंगे और फिर इस तरह से हम इसमें 18 फंदे डालेंगे हम सुर्वात रेट से किये हैं इसकी भी सुर्वात रेट से ही करेंगे इस तरह से फंदे हम डालेंगे इसमें 18 फंदे यह हो गए पूरे कम्प्लीट 18 अब इसको हम एक कांटा पहले सिम्पल प्लेन उल्टी उल्टी गठी गठी बिन लेंगे अब उल्टी बिन लेंगे अब प्लेंगे अबस्टी बिन लेंगे अबस्टी गए अब इसको हम फिर से एक सलाई उल्टी भी लिए अब दोनों तरब से गठी ही पिनना है यानि उल्टा उल्टा ही पिनना है तो आप दूसरी तरब से भी आएंगा और यह जो निकला है इसको हम इसे मिला पेटते जाएंगे ताकि यह छिप जाएगा दिखेगा नहीं अब इसमें करना यह है कि हर सलाई में उल्टी साइड में जब हम सीधा बिनेंगे हर सलाई में दो फंदा छोड़ते हुए आएंगे अब पीछे साइड से पूरा प्लेन बिन देना है उल्टी उल्टी यानि गठी गठी ही अब चार फंदे शोड़ेंगे और वहीं से हमें बैक हो जाना है वापस हो जाना है यह इस तरह से बन गया दो कली बना करके दो के इसको हमें ऐसे उतारना है और उनको अपनी आर करना इससे एक जो स्किनारई की चोटी बनेगी न वह बहुत खूब सुरत बनेगी यह वह तक तक हम दो हम 2-2 पंदे देखे दो-थंदे छोड़ते आये लाश्ट का दो है इसे भी यही से दो फंदे बिन करके हम बैख हो जाएंगे यह इस तरह से चोटी बनेगी ऐसे उतारना है उनको अपनी वर करना है अब पूरी सलाई हम उल्टी-उल्टी मतलब पूरी सलाई एक सलाई में ही बिन देंगे इस तरह से यह बन जाएगा यह हो गया एक कली कम्प्लीट हो गई अब यहां से हम पीछे साइट से ही जिधर से हम दो दो फंदे छोड़ रहते वहीं से अब हम कलर चेंज करेंगे दूसरी उन लगाएंगे यानि दूसरी जो दूसरा कलर है वो लगाएंगे और एक सलाई पू लाश्ट था इस तरह से अब यहां से भी हम एक फंदा सीधा उतारेंगे फिर उल्टी-उल्टी पुरी बिंद लेंगे लाश्ट तक था यहां तक यहां तक हम आते हैं यह हम आ गए यहां तर अब यहीं से दो फंदा हम छोड़ करके बैक हो जाएंगे पीछे से चले जाएंगे और पीछे से फिर पूरी सलाई हम प्लेन बिनेंगे एक ही एक ही सलाई में बिन देंगे अब दूसरी बार में चार सलाई तिसरी बार में छे फंदा दो दो फंदे दो फंदे छोड़ते जाएंगे इस तरह से देखिए दो कली बन करके त्यार हो गई है और इसी तरह से हमें साथ कली बनानी है तो अभी और बना करके मिलते हैं का अब यहां से फिर से अंड couple चेंज करें देखिए फिर इना बनाना है तो आगे से फिर से एक सीने फिर प्ले सीपलर पीछे से और आगे से पीए सीने कि सिम्पल पीछे बीर चेंज तो यांवान से रहें चे यह छे कली बनकर के इस तरह से रेडी हो गया है अब लास्ट में हम एक कली और बनाते हैं रेट से बनाएंगे रेट से इंडिंग भी होगी लास्ट भी होगा रेट से ही जिस कलर से हम सुर्वात करेंगे अंत्र भी उसी कलर से होगा लास्ट वाली कली जो होगी उसी कलर से बन है बहुत ही इजी है बनाना और देखने में बहुत ही खुबष्णत है दरवाज़े पर भीशाइने से बहुत खुबसुरत है तो अगएगा तो अगर आप लोगों को भी मन होगा अगर आ जायगा तो कि ढूए बहुत ही जरूर बनाएंगर गला अगर नहीं दो बार तिन बार वीडियो को देख लीजेगा तो आप लोगों को समझ में आ जाएगा और बनाईएगा ज़रूर अगे से पहला सलाई हम पहला फंदन उतारेंगे उनको अपनी युर करेंगे पूरा गठी-गठी बिनेंगे और लास्ट में दो फंदे को हर सलाई में दो फंदे छोड़ते हुए आएगे लाश चुटे रहेंगे उन सब एक सलाई में भी लेना है तो इस तरह से कली बन करके हाफ कली बन करके यह नोट लगा देंगे तो यह बन करके कम्प्लेट हो गया है अब इसको यह सब तो टुपड़ा जो है ना वह सब तो कटिंग करके निकल जागा इसको कटिंग कर लेते हैं यहां पर नॉट लगा देते हैं हर आ है यह मैं हमें आर बना करन रख लिए थे बरोम दो कली यह हो गया यानित दो । टुपड़ा यह ऑघया और यह जो हम पिसर्ज बनाया थे चौ रवक यह ऊघ्या कुल्च रिग्या है यांλि छी टुपड़ा बना चार उच्पड़ा बना दो कली बनी दोनों को जॉयन्ट करना है बड़े ही आसानी से थोटा जब बिनाई करते हैं तो छोटा थोटा होल बन जाता है उसी होल में से क्रॉस करकर के सिलाई करले नी है यह तो हम साड़ी से सील रहा है लेकिन अगर साड़ी मजबूत हो जाएगी और यह इजी हो उसे सील सकते हैं इस तरह से इसकी हम सिलाई कर लेंगे तो यह देखें चारू टुकडा को हमने ज्वाइंट कर दिया और यह जो छोटा छोटा टुकडा निकला है इसको हम कटेंग कर देंगे फ्रेस हो जाएगा अब इसका जो है च्छागं कली वाला इसे भी हम इस तरह से सिल लेंगे यह भी सिलाई कम्प्लीट हो गए आप लोगों को यह दोर में यह पायादान कैसा लगा जरूर बताईएगा कमेंट सेक्षन में अगर पसंद आएगा तो बनाईएगा वीडियो को लाइक कर दिजेगा चैनल पर फल्टाइम विजिट कर रहे हैं तो सब्स्क्राइब कर दि दिजेगा ज्यादा से ज्यादा और मेरे वीडियो को मेरे चैनल को आप लोगों की प्यार की बहुत बहुत ज़्यों थैंक्स फर वासिंग माई फूल वीडियो